नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हम आज दैनिक जागरण संपादकीय का एक मैटर है जो कि साढ़े तीन सौ वर्ड से थोड़ा सा कम है, इसको लिखने जा रहे हैं। मैटर पाँच सेकंड में स्टार्ट होगा। उत्तर प्रदेश में बरेली के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक की यह सलाह पूरी तरह औचित्यपूर्ण है कि ट्विटर को चलता फिरता कार्यालय नहीं बनाना चाहिए। यदि सामान्य प्रार्थना पत्र भी ट्विटर पर ही पोस्ट कर न्याय की आशा की जाने लगेगी तो न केवल आशा धूमिल होगी, बल्कि एक बनी बनाई व्यवस्था भी चरमरा जाएगी। पुलिस अधिकारी की इस सलाह का संदर्भ समझने की आवश्यकता है। एक ग्रामीण महिला का अपने रिश्तेदार से विवाद चल रहा है। आरोप है कि गति, कि गत पाँच जुलाई को उसके पति मजदूरी करने गए थे। उसी समय आरोपित रिश्तेदार घर आ गया। उसने छेड़छाड़ की, विरोध करने पर पिटाई की और जेवर आदि लूट कर भाग गया। महिला ने इस आशय का प्रार्थना पत्र ट्विटर कर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक से कार्रवाई की मांग की। डीजीपी, यूपी पुलिस और एडीजी को भी टैग किया गया। इसी को रीट्वीट करते हुए अधिकारी ने सलाह दी कि ट्विटर को चलता फिरता कार्यालय बनाने के बजाय किसी भी कार्य दिवस में थाना क्षेत्राधिकारी, अपर पुलिस अधीक्षक या मेरे कार्यालय में आकर शिकायत दर्ज कराई जाए। इसमें संदेह नहीं कि संचार क्रांति के वर्तमान दौर में ट्विटर जैसे माध्यम के उपयोग से कई चीज़ें आसान हुई हैं। वेदना, संवेदना साझा करने से कई गुत्थियाँ सुलझी हैं। इसीलिए सरकारी तंत्र भी इस माध्यम पर सक्रिय भूमिका में उपस्थित हुआ है। कई बार इस सक्रियता से आमजन को लाभ भी हुआ है। पुलिस के वरिष्ठ अफसर भी इस माध्यम पर सक्रिय रहकर सकारात्मक योगदान करते रहे हैं। साथ ही यह भी सत्य है कि इस माध्यम की अपनी सीमाएँ हैं। किसी को ऑनलाइन ही शिकायत करनी है तो उसे यूपी पुलिस पोर्टल पर जाकर शिकायत दर्ज करानी चाहिए।
वास्तविक न्याय के लिए आवश्यक है कि पीड़ित सामने आए ताकि स्पष्ट रहे कि असली पीड़ित ही शिकायत कर रहा है। उन मामलों में तो इंटरनेट मीडिया का सहारा लेना ठीक है जहाँ त्वरित कार्रवाई की आवश्यकता है, पर जहाँ न्याय के लिए सुनिश्चित प्रक्रिया से गुजरने की ज़रूरत है, वहाँ पहले से बनी व्यवस्था का ही पालन होना चाहिए। ये मैटर लगभग साढ़े तीन मिनट का था, तो इसको आप जो है दो से तीन बार लिखिए, अच्छा मैटर है। और जो कठिन वर्ड हैं उनको बनाने की कोशिश करिए, और या फिर आप उसको जो है कमेंट में लिखिए, हम उसको जो है किसी तरीके से अगले वीडियो में उन वर्ड्स की आउटलाइन बनाने की कोशिश करेंगे और आपको बताएंगे। ठीक, अगर कोई और सुझाव है तो आप लोग प्लीज़ चैनल के कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो अच्छा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अन्य जो शॉर्ट हैंड सीख रहे हैं आपके मित्रवत लोग और या फिर जो ग्रुप है आपके और भी, उनमें इसे शेयर करें। Thank you.